हैं आप संतुष्ट हैं गाड़ी से? आपने डीजल लिया है या पेट्रोल?
पेट्रोल पेट्रोल।
तो भाई ने पेट्रोल ली तो i20 क्यों ली आपने? Baleno Baleno क्यों नहीं ली?
हेलो गाइस, Mayank Chaudhary की नई वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं ऑल न्यू 2021 Hyundai i20 का walk around review. Walk around review start करने से पहले मैं आपको जो पिछली जनरेशन का बैक प्रोफाइल आता था उसको एक बार कंपेयर करके दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हैं पिछली जनरेशन में हमें बैक प्रोफाइल काफ़ी ब्रॉड देखने को मिल जाता है, वहीं नई जनरेशन की बैक प्रोफाइल काफ़ी छोटी कर दी गई है जो कि काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है। फिलहाल कोई बात नहीं। तो आप ये देख सकते हैं ये है Hyundai i20 Asta model, second top model है। इससे भी ऊपर हमें Asta optional देखने को मिल जाता है। इसमें हमें प्रोजेक्टर सेटअप देखने को मिला है विद एलईडी। एलईडी लाइट आती है कंपनी से। नीचे हमें प्रोजेक्टर फॉग लैम्प देखने को मिलते हैं। वहीं ग्रिल की बात करें तो ग्रिल भी काफ़ी स्लॉट वाली दी गई है, ऑल ब्लैक ग्लॉसी ब्लैक का यूज़ किया गया है। नीचे हमें स्किड प्लेट देखने को मिल जाती है। वहीं बोनट की ओर देखें तो हमें काफ़ी क्रीज लाइन देखने को मिल जाती है जो अगेन गाड़ी को काफ़ी स्पोर्टी और एग्रेसिव लुक बना रही है। वाइट कलर में गाड़ी काफ़ी बढ़िया लग रही है और आगे से कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। वहीं एस्ता ऑप्शनल की बात करें तो उसमें हमें क्वाड एलईडी सेटअप देखने को मिलता है और हमें एस्ता में प्रोजेक्टर ही दिया गया है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसके एलॉय व्हील काफ़ी प्यारे लगते हैं, मुझे तो पर्सनली काफ़ी बढ़िया है और चलते हुए तो और भी अच्छे लगते हैं। वहीं टायर प्रोफाइल की बात करें तो हमें कंपनी से देखने को मिल जाता है one ninety five fifty five R sixteen, sixteen inches का टायर देखने को मिल जाता है। वेन्यू में भी 16 इंच का टायर आता है, बस 215 सेक्शन रहता है उसका। और जैसे आपने देखा होगा ज़्यादातर महंगी गाड़ियों में उनकी बैजिंग बाहर भी रहती है, तो हमें i20 में भी ऐसे ही देखने को मिल जाता है। i20 की बैजिंग बाहर भी है। Chrome door handle with keyless entry देखने को मिल जाती है। मैं क्रोम डोर हैंडल जो आप देख पा रहे हैं उसका भी डिज़ाइन कुछ अलग तरीके का है, मतलब इसका भी काफ़ी स्पोर्टी डिज़ाइन दिया गया है डोर अनलॉक करने के लिए, मतलब काफ़ी सही है। स्पोर्टीनेस तो भर भर के दी गई है गाड़ी में। वहीं बैक प्रोफाइल की बात करें तो बैक से तो थोड़ा मतलब गाड़ी को दबा सा दिया गया है। Rear wiper, defogger, shark fin antenna हमें सब देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद टेल लाइट कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है, काफ़ी लोगों को ये पसंद आ रही है, काफ़ी लोगों को नहीं आ रही। और पीछे भी हमें वही ग्लॉसी ब्लैक फिनिश दी गई है स्किड प्लेट जो जिसका यूज़ फ्रंट में किया गया है। तो अब बूट स्पेस की बात कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हमें गाड़ी में सिर्फ दो पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब मैं बूट स्पेस आपको दिखा देता हूँ।
आई
i20 में हमें डिसेंट साइज़ का 311 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है।
और उसके बाद साइड प्रोफाइल की बात करें तो साइड में भी ये काफ़ी अच्छे क्रीज है। और मेन बढ़िया बात जो है, अगर हम इसको टैप करेंगे तो ऐसे ही खुल जाएगा। काफ़ी बढ़िया चीज़ है, ये महंगी गाड़ियों में ही आता है टैप करने वाला, वरना अपन को ड्राइवर साइड से ही खोलना पड़ता है। तो इसको लगा देते हैं। तो ऐसी कुछ गाड़ी और गाड़ी के ओनर को भी मैं अभी मिला दूंगा आपसे। और ये i20 की अगेन हमें बैजिंग मिल जाती है। काफ़ी स्पोर्टी और बेहतरीन लुक दिया है गाड़ी का। और ये गाड़ी के ओनर है, आप देख लीजिए। आपने कब ली थी भाई गाड़ी?
अब यार धनतेरस पे ली।
भाई ने धनतेरस पे गाड़ी निकाली थी और फूल माला चढ़ी पड़ी है। आप संतुष्ट हैं गाड़ी से?
अरे टका टका।
आपने डीजल लिया है या पेट्रोल?
पेट्रोल पेट्रोल।
तो भाई ने पेट्रोल ली तो i20 क्यों ली आपने? Baleno Baleno क्यों नहीं ली? ये तो महंगी भी है उन सबसे।
अब ये तो यार इनको पता हो यार
थोड़ा सा नया ट्रेड आया है और नई गाड़ी आई है और
और सही बात है, पावर है और काफ़ी बढ़िया लगती है। अब मैं एक बार इंटीरियर और दिखा देता हूँ। और
Hyundai i20 की रियर सीट्स हमें कुछ ऐसी देखने को मिल जाती हैं। रियर सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल है, आपको डिसेंट अमाउंट का हेड रूम और लेग रूम देखने को मिल जाता है। वहीं सेंटर में आपको आर्म रेस्ट भी मिल जाता है, अपने हाथ वाथ रखने के लिए बढ़िया सुविधा हो जाती है। उसके बाद तीन जने आसानी से बैठ सकते हैं। लॉन्ग जर्नी में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी होगी, लेकिन तीन जने अगर कहीं शॉर्ट जर्नी पे जाना है तो तीन जने आराम से बैठ सकते हैं। तो रियर स्पेस कार का काफ़ी डिसेंट है।
अगर आप डोर देखो तो डोर में कीलेस एंट्री मिल जाती है और ये क्रोम गार्निश हमें कंपनी कंपनी से ही है क्रोम गार्निश। स्टीयरिंग व्हील हमें कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है जिस पे लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है और इंफोटेनमेंट स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है।
अब कहीं डाल लो Mayank Chaudhary है।
और उसके बाद मैं आपको ये चालू करके दिखाता हूँ। तो मेन जो बढ़िया चीज़ है ना गाड़ी में वो है इसका इंफोटेनमेंट, ये जो इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर और ये वेन्यू से भी बड़ी टच स्क्रीन इसमें मिल जाती है जो काफ़ी बढ़िया लुक बना देती है। और ये वाले बटन भी एसी के काफ़ी बढ़िया लगते हैं, एसी को बंद कर देते हैं। और ये काफ़ी बढ़िया और ये गियर नॉब देखने को मिल जाता है, इसमें पा, पांच गियर मिलते हैं और ये हैंड ब्रेक। उसके बाद एयर प्योरीफायर हमें ऑप्शनल में मिलेगा। ये आर्मरेस्ट है, आर्मरेस्ट को मैं खोल के दिखा देता हूँ, इसमें भी काफ़ी अच्छी स्पेस है। ये स्लाइडेबल स्लाइडेबल है आर्मरेस्ट जो कि काफ़ी बढ़िया है। और ये I R V M अपन को वैसा नहीं मिलता डे नाइट वाला, यहाँ अपन को सनग्लास होल्डर मिल जाता है।
ड्राइवर साइड वैनिटी हमें विदाउट मिरर मिलती है, वहीं पैसेंजर वैनिटी में हमें मिरर देखने को मिल जाता है बिना किसी लाइट के। तो फ्रंट से कुछ ऐसा ओवरलुक देखने को मिल जाता है कार का। तो वॉक अराउंड में कुछ जो बातें अधूरी रह गई गाड़ी के प्रति उसको हम कंप्लीट करेंगे हमारे ओनरशिप रिव्यू वाली वीडियो में। i20 का ओनरशिप रिव्यू जल्द आएगा इसी चैनल पे, तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। वीडियो अगर आपको बढ़िया हेल्पफुल और informative लगी हो तो वीडियो को भी LIKE कर दें और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।